तो ऐप्स क्रिएट कर कर आप google admob से कैसे मनी मेक कर सकते हैं, आज मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों, ऐप क्रिएट कर कर google admob से मनी मेक करने के लिए आपको यहाँ पर कुछ स्टेप्स को कंप्लीट करना है। तो सबसे पहले आपको एक ऐप क्रिएट करना है। तो ऐप क्रिएट करने के लिए हम यहाँ पर इस वेबसाइट का यूज़ करने वाले हैं जिसका नाम है एंड्रॉयड बिल्डर डॉट इन। इस वेबसाइट का लिंक आपको हमारे Telegram Channel पर मिल जाएगा, तो मेक श्योर आप हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर लें। तो सबसे पहले आपको इस वेबसाइट के ऊपर आना है और इसके ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना है। तो अकाउंट क्रिएट करने के लिए आपको इसके होम पेज के ऊपर जाना है एंड यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा Create Apps for FREE का, तो आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने न्यू पेज आएगा एंड यहाँ पर आपको साइन अप विद गूगल इसका ऑप्शन दिखाई देगा। तो सिंपली आपको इसके ऊपर क्लिक करना है, अपनी इन्फॉर्मेशन को अलाउ करना है और इस वेबसाइट के ऊपर आपका अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। एंड दोस्तों, जैसे ही आपका अकाउंट यहाँ पर क्रिएट होगा तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा एंड जितनी भी ऐप्स आपने यहाँ पर क्रिएट की होंगी सारी ऐप्स आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगी। अब आपको यहाँ पर अपनी ऐप क्रिएट करना है और उसको आपको google admob से मोनेटाइज करना है। सारा प्रोसेस मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। तो ऐप क्रिएट करने के लिए आपको यहाँ पर आना है, क्रिएट न्यू प्रोजेक्ट, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने न्यू पेज आएगा एंड यहाँ पर आपको एंटर प्रोजेक्ट नेम का नेम दिखाई देगा। तो आपको यहाँ पर अपने प्रोजेक्ट का नेम डालना है। जैसे कि मैं यहाँ पर नेम डाल देता हूँ गेमर्स, इस प्रकार से मैंने यहाँ पर नेम डाल दिया है। एंड यहाँ पर आपको एंटर पैकेज नेम का ऑप्शन दिखाई देगा, तो आप यहाँ पर कुछ भी डाल सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर डाल देता हूँ gamers dot Anu dot com, इस प्रकार से मैंने यहाँ पर डाल दिया है। Then start इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपका यहाँ पर प्रोजेक्ट रेडी हो जाएगा। अब आपको इसको कस्टमाइज करना है। तो कस्टमाइज करने के लिए आपको इसके होम पेज के ऊपर आना है, जो कि हम यहाँ पर ऑलरेडी आ चुके हैं। अब आपको इसको कस्टमाइज़ कर लेना है। जैसे कि पहले मुझे यहाँ पर इस पार्ट को रिमूव करना है, तो मैं यहाँ पर आऊँगा एंड यहाँ पर मैं टाइटल को फाइंड करूँगा। तो यहाँ पर मुझे टाइटल का ऑप्शन मिल जाता है एंड यहाँ पर आपको लिखा मिलता है टाइटल विजुअल, तो आपको इसको अनटिक कर देना है और ये पार्ट यहाँ पर रिमूव हो जाएगा। अब मुझे यहाँ पर बॉक्स ऐड करना है जिसके ऊपर मैं अपनी एड्स को शो करना चाहता हूँ। तो उस केस में आपको यहाँ पर आना है, सर्च इसके ऊपर जाना है एंड यहाँ पर आपको टाइप कर देना है हॉरिजॉन्टल। इस प्रकार से आपको यहाँ पर टाइप कर देना है। Then यहाँ पर आपको हॉरिजॉन्टल अरेंजमेंट इसको सेलेक्ट कर लेना है, इसको आपको यहाँ पर ड्रैग एंड ड्रॉप कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा हाइट का, तो आपको इसके ऊपर जाना है, यहाँ पर आपको 50 टाइप कर देना है। Then okay इसके ऊपर क्लिक करना है। विड्थ के अंदर आपको इस बॉक्स के ऊपर टिक करना है, then okay इसके ऊपर क्लिक कर देना है। इस प्रकार से हमने यहाँ पर अपनी ऐड करने के लिए इंटरफेस बना लिया जिसके ऊपर हम अपनी google admob की ad को रन करेंगे।
अब आपको क्या करना है, अब आपको यहाँ पर आना है एंड यहाँ पर आपको टाइप करना है वेब व्यूअर, तो आपको यहाँ पर आना है एंड यहाँ पर आपको वेब व्यूअर इसको फाइंड करना है। तो यहाँ से पहले मैं इसको रिमूव कर दूंगा एंड यहाँ पर आपको वेब व्यूअर का ऑप्शन दिखाई देगा, तो इसको आपको फाइंड कर लेना है। अगर आपको यहाँ पर वेब व्यूअर नहीं दिखाई दे तो इस केस में आपको यहाँ पर आना है एंड यहाँ पर आपको टाइप कर देना है वेब व्यूअर। अब आपको इसको ड्रैग एंड ड्रॉप करना है और इसके ऊपर आपको ड्रैग एंड ड्रॉप कर देना है। ओके, तो यहाँ पर मेरे ड्रैग एंड ड्रॉप नहीं हुआ है, तो अगेन मैं इसके ऊपर जाऊँगा एंड इसके ऊपर मैं यहाँ पर इसको इस तरीके से ड्रैग एंड ड्रॉप कर दूंगा। अगेन मैं इसको यहाँ पर जाऊँगा एंड इसको मैं यहाँ पर ड्रॉप कर दूंगा। ठीक है, यहाँ पर इस तरीके से मैं यहाँ पर इसको ड्रॉप करूँगा ताकि मेरा ये वाला पार्ट क्या हो जाए, थोड़ा सा नीचे आ जाए। ओके, तो यहाँ पर ये ढंग से ड्रॉप नहीं हो रहा है, तो उसको मैं पहले यहाँ पर ढंग से ड्रॉप कर लेता हूँ। ओके, तो इस तरीके से यहाँ पर मैं क्या करूँगा, इसको ड्रॉप करूँगा। हाँ, तो यहाँ पर ढंग से ड्रॉप हो चुका है। ओके, तो यहाँ पर मैंने क्या कर लिया है, यहाँ पर मैंने अपना बॉक्स ऐड कर लिया है एंड यहाँ पर मैंने वेब व्यूअर को भी ऐड कर लिया है। अब नेक्स्ट स्टेप में आपको यहाँ पर क्या करना है, नेक्स्ट स्टेप में आपको यहाँ पर आना है एंड यहाँ पर आपको टाइप कर देना google admob. इस प्रकार से आपको यहाँ पर टाइप कर देना है। तो यहाँ पर हम क्या टाइप करेंगे, Google AdMob. Okay, then enter, इसके ऊपर क्लिक कर देंगे एंड यहाँ पर हम चेक करेंगे कि यहाँ पर google admob अवेलेबल है या नहीं है। ओके, तो यहाँ पर मैंने टाइप कर दिया google admob और यहाँ पर ये अवेलेबल नहीं है, तो इसको मैं डिलीट कर दूंगा एंड यहाँ पर आपको ऑप्शन दिखाई देंगे। अब आपको बॉटम में जाना है एंड यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा मोनोटाइजेशन का, तो यहाँ पर आपको मोनोटाइजेशन बैनर इसका ऑप्शन दिखाई देगा, तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है एंड यहाँ से आपको admob बैनर इसको चूज़ कर लेना है और इसको आपको यहाँ पर ड्रॉप कर देना है। फिर आपको इसको ड्रॉप कर देना है। यहाँ आपको, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा मोनेटाइजेशन इंटरस्टाइल का। अगर आप यहाँ पर इंटरस्टाइल की ad लगाना चाहते हैं तो इसको भी आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। तो मैं इसको ऊपर क्लिक करूँगा, admob इंटरस्टाइल इसको यहाँ पर ड्रॉप करूँगा और यहाँ पर ये भी ऐड हो जाएगा। तो इस तरीके से आपको यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर आपको अपना admob बैनर और इंटरस्टाइल एड्स को ऐड कर देना है, जो कि मैं अपनी ऐप के अंदर ऐड करना चाहता हूँ। उसके अलावा अगर आप यहाँ पर अन्य एड्स को भी ऐड करना चाहते हैं, जैसे कि मान लो आप यहाँ पर रिवॉर्ड ad को ऐड करना चाहते हैं, नेटिव ad को ऐड करना चाहते हैं, कोरुआ, ऑफर वोलुआ, सर्वेवा, जिस भी टाइप की एड्स को आप अपनी ऐप के अंदर दिखाना चाहते हैं, जिसके माध्यम से आप यहाँ पर मनी मेक करना चाहते हैं, उसको भी आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर बैनर ad और इंटरस्टिशियल ad को दिखाना चाहता हूँ, तो इन दोनों को मैंने यहाँ पर ऐड कर दिया। उसके बाद आपको यहाँ पर आना है, यहाँ पर आपको क्लॉक को फाइंड करना है, तो मैं सिंपली यहाँ पर जाऊँगा एंड यहाँ पर मैं टाइप कर दूंगा क्लॉक। ओके, इस तरीके से आपको क्लॉक टाइप करना है एंड इसको आपको यहाँ पर ड्रॉप कर देना। मैं यहाँ पर क्लॉक को ड्रॉप कर दूंगा एंड यहाँ पर आपको टाइम इंटरवल के अंदर करीब थ्री थाउजेंड को थर्टी थाउजेंड को सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पर मैं थर्टी थाउजेंड इसको सेलेक्ट कर लूँगा। तो यहाँ पर हमने अपना डिज़ाइन क्रिएट कर लिया है। अब इसके अंदर हम ब्लॉक्स को ऐड करेंगे। किस तरीके से यहाँ पर आपको अपनी ऐप को डालना है, मीन्स यहाँ पर आप कौन सी ऐप बनाना चाहते हैं उसको आपको यहाँ पर डालना है, कैसे यहाँ पर आपको अपनी एड्स को ऐड करना है, सब कुछ मैं आपको बताने वाला हूँ। तो हम बेसिकली यहाँ पर गेमिंग ऐप बनाने वाले हैं, तो उसी अकॉर्डिंग हम यहाँ पर अपना पूरा काम करेंगे।
अब आपको इसके बैक एंड को यहाँ पर अरेंज करना है। तो बैक एंड को अरेंज करने के लिए आपको यहाँ पर आना है, ब्लॉक्स इसके ऊपर क्लिक कर देना। जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने न्यू पेज आएगा। अब मैं आपको यहाँ पर कुछ स्टेप्स बताऊंगा जिसको आपको यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप फॉलो करना है। तो सबसे पहले आपको आना है स्क्रीन वन के ऊपर और इसके ऊपर क्लिक कर देना है एंड यहाँ से आप एक स्क्रीन को चूज़ कर लेना है। जैसे कि यहाँ पर आपको इनिशियल स्क्रीन इसका ऑप्शन दिखाई देगा, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है और इसको आपको यहाँ पर ड्रॉप कर लेना है। यहाँ पर आपको इसको सेट कर देना है। ओके, अब आपको इसके अंदर अपनी बैनर ad को ऐड करना है। तो इस केस में आपको यहाँ पर आना है, admob बैनर इसके ऊपर क्लिक करना है एंड यहाँ से आपको एक बैनर ad को ऐड कर लेना है। जैसे कि मैं यहाँ पर इस बैनर ad को ऐड कर देता हूँ, तो यहाँ पर मैं इसको ऐड कर दिया हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पर इंटरस्टिशियल ad को ऐड करना है। तो उससे पहले मैं यहाँ पर एक और ad ऐड कर दूंगा। तो अगेन मैं बैनर इसके ऊपर क्लिक करूँगा एंड यहाँ से मैं इस ad को, इस वाली ad को ना यहाँ से मैं क्लिक चूज़ करूँगा एंड यहाँ पर इस तरीके से मैं इसको ऐड कर दूंगा। अब इसके नीचे यहाँ पर मुझे इंटरस्टिशियल ad को ऐड करना है, तो मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा एंड यहाँ से मैं इंटरस्टिशियल ad इसको चूज़ करने वाला हूँ। तो यहाँ से मैं आ, इसको चूज़ कर लूँगा, इस वाली को, एंड इस तरीके से मैं यहाँ पर इसको सेट कर दूंगा। ओके, अब मुझे यहाँ पर अलग से अपनी बैनर ad को ऐड करना है, तो मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा एंड यहाँ से मैं इस वाले पार्ट को चूज़ कर लूँगा एंड इसको मैं यहाँ पर ड्रॉप कर लूँगा। अब मैं यहाँ से इसको कॉपी करूँगा, डुप्लीकेट कर लूँगा एंड इसको मैं यहाँ पर इस तरीके से ऐड कर दूँगा। ओके, अब मुझे यहाँ पर अपनी इंटरस्टिशियल ad को ऐड करना है, तो पहले मैं थोड़ा सा इसको ऊपर कर देता हूँ एंड यहाँ पर मैं अपनी इंटरस्टिशियल ad को ऐड करने वाला हूँ। तो मैं यहाँ पर आऊँगा एंड इसको मैं यहाँ पर इस तरीके से ड्रॉप कर लूँगा। यहाँ से मैं इसको डुप्लीकेट कर लूँगा एंड इसको मैं यहाँ पर इस तरीके से ड्रॉप कर दूँगा। ओके, अब मुझे यहाँ पर क्लॉक को ऐड करना है, तो क्लॉक को ऐड करने के लिए हम यहाँ पर आएंगे, क्लॉक इसके ऊपर क्लिक करेंगे। पहले मुझे यहाँ पर एक क्लॉक को ऐड करना है, तो मैं बॉटम में जाऊँगा एंड यहाँ से मैं क्लॉक को फाइंड करूँगा। ये वाले क्लॉक मैं यहाँ से चूज़ कर लेता हूँ एंड इसको मैं इस तरीके से यहाँ पर ऐड कर दूँगा। अब मुझे यहाँ पर ट्रू बटन को ऐड करना है, तो मैं यहाँ पर आऊँगा एंड यहाँ पर मैं टाइप कर दूँगा ट्रू। ठीक है, तो यहाँ मैं ट्रू टाइप करूँगा एंड ट्रू को मैं यहाँ पर इस तरीके से ऐड कर दूंगा। ओके, अब मुझे अगेन क्लॉक के ऊपर जाना है एंड यहाँ से मुझे इस क्लॉक को चूज़ कर लेना है, तो इसको मैं चूज़ कर लूँगा। तो मैं यहाँ पर आता हूँ पहले यहाँ पर, ओके, अगेन इसके ऊपर क्लिक करूँगा एंड इसको मैं यहाँ पर इस तरीके से ऐड कर दूँगा। उसके बाद अगेन मैं यहाँ पर आऊँगा, इसको मैं डुप्लीकेट कर लूँगा एंड इसको मैं यहाँ पर इस तरीके से ऐड कर दूंगा। इसको मैं थोड़ा सा पीछे कर लेता हूँ एंड यहाँ पर मैं चूज़ कर लूँगा फॉल्स। अब मैं यहाँ पर अपनी ad ऐड करने वाला हूँ, तो यहाँ से मैं इसको डुप्लीकेट कर लूँगा एंड इसको मैं यहाँ पर इस तरीके से ऐड कर दूँगा। ओके, तो यहाँ पर मैंने अपना बेसिक सेटअप बना लिया है। मीन्स यहाँ पर मैंने क्या किया है, बेसिक मैंने यहाँ पर अपना ad वगैरह की अरेंजमेंट कर ली है। अब मुझे यहाँ पर अपने स्क्रीन के अंदर गेम को ऐड करना है, तो गेम को ऐड करने के लिए आपको यहाँ पर आना है एंड यहाँ पर आपको फाइंड कर लेना है वेब व्यूअर को। ओके, तो यहाँ पर आपको पहले वेब व्यूअर इसको फाइंड करना है एंड यहाँ से आपको एक वेब व्यूअर को चूज़ कर लेना है। जैसे कि मान लो मैं यहाँ पर ओके, तो यहाँ से मैं एक वेब व्यूअर को चूज़ करने वाला हूँ। तो एक वेब व्यूअर मुझे यहाँ पर चूज़ करना है, तो ढंग से मैं यहाँ पर एनालाइज करूँगा, एक ढंग का वेब व्यूअर यहाँ पर चूज़ कर लूँगा, ठीक है। और वेब व्यूअर के अंदर आपका क्या होना चाहिए, होम स्क्रीन वगैरह होनी चाहिए, तभी आप यहाँ पर अपनी ad वगैरह को ऐड कर सकते हैं, ठीक, मतलब अपनी जो गेम वगैरह उसको ऐड कर सकते हैं। तो पहले आपको अपने वेब व्यूअर को चूज़ करना है जिसके अंदर क्या होम यूआरएल हो। जैसे कि ये वाला वेब व्यूअर है, इसके अंदर होम यूआरएल है, तो इसको मैं यहाँ पर चूज़ करूँगा। पर इसको चूज़ करने से पहले मैं यहाँ पर थोड़ा सा सेटअप कर लेता हूँ। तो यहाँ से मैं इसको ड्रॉप कर लूँगा एंड इसको मैं क्या करूँगा, यहाँ पर इस तरीके से सेट कर दूँगा। ओके, अब मुझे यहाँ पर अपना गेम ऐड करना है, तो पहले मैं इसको थोड़ा सा ऊपर इस तरीके से सेटअप कर देता हूँ। यहाँ पर मैं इसको इस तरीके से सेटअप कर देता हूँ एंड यहाँ पर मैं इसको इस तरीके से सेटअप कर देता हूँ एंड इसको मैं यहाँ पर इस तरीके से सेटअप कर देता हूँ। अब मुझे यहाँ पर क्या करना है, अपना गेम ऐड करना है, तो मैं टेक्स्ट इसके ऊपर क्लिक करूँगा एंड यहाँ से मैं वीडियो इसको चूज़ कर लूँगा। तो यहाँ से मैं इसको चूज़ कर लेता हूँ और इसको मैं यहाँ पर ऐड कर दूँगा। अब इसके अंदर मैं अपना गेम ऐड करने वाला हूँ। तो गेम ऐड करने के लिए आपको इस वेबसाइट के ऊपर आना है जिसका नाम है यांडेक्स गेम्स डॉट कॉम। इसके माध्यम से आपको यहाँ पर गेम्स को फाइंड कर लेना है। बहुत सारे गेम्स आपके ऊपर मिल जाएंगे। एक गेम को आपको चूज़ करना है, उसके यूआरएल को कॉपी कर लेना है, अगेन आपको उसके ऊपर आना है एंड यहाँ पर आपको अपने गेम के यूआरएल को कॉपी एंड पेस्ट कर देना है और गेम हमारी ऐप के अंदर ऐड हो चुका है। ये वाला गेम यहाँ पर प्ले होगा, ओके, एंड उसके ऊपर ये सारी एड्स आपको दिखाई देंगी। अगर आपको यहाँ पर और भी ज़्यादा एड्स को ऐड करना है तो उसको भी आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। जैसे कि मान लो मुझे बैनर ad को ऐड करना है, तो अगेन मैं यहाँ से इसको डुप्लीकेट कर लूँगा एंड इसको मैं यहाँ पर इस तरीके से ऐड कर दूँगा। जितनी भी एड्स आपको यहाँ पर ऐड करनी है सभी को आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने अपना बेसिक सेटअप रेडी कर लिया है। उसके बाद अगेन आपको यहाँ पर आना है, डिज़ाइनर इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पर अपनी ad यूनिट को ऐड करना है, तो उस केस में आपको यहाँ पर आना है। पहले हम यहाँ पर अपनी बैनर ad यूनिट को ऐड करेंगे। तो सबसे पहले आपको google admob के ऊपर जाना है और इसके ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना है। तो सिंपली हम google admob के ऊपर जाएंगे और इसके ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट कर लेंगे। तो अकाउंट क्रिएट करने के लिए आपको इसके होम पेज के ऊपर आना है, साइन अप इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब आपके सामने न्यू पेज आएगा, यहाँ पर आपको अपनी ईमेल एड्रेस वगैरह देना है और इसके माध्यम से आपको यहाँ पर अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना है। एंड दोस्तों जैसे ही आपका अकाउंट यहाँ पर क्रिएट होगा और जैसे ही आपका यहाँ पर अकाउंट वेरीफाई हो जाएगा, सब कुछ आप यहाँ पर कर लेंगे। तो आपको यहाँ पर आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। अब आपको यहाँ पर अपनी ad यूनिट को जनरेट करना है। तो ad यूनिट को जनरेट करने के लिए आपको यहाँ पर आना है, ऐप्स इसके ऊपर क्लिक करना है एंड यहाँ से आपको अपनी ऐप को ऐड कर लेना है जो आपने अभी क्रिएट की है। तो मैं यहाँ पर ऐड ऐप इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा एंड उसके बाद आपको यहाँ पर एंड्रॉयड इसको चूज़ कर लेना है एंड यहाँ से आपको चूज़ कर लेना है, आ, ये क्या कह रहा है, yes the app is registered on supported app store, no, मैं इस पर इसके ऊपर चूज़ कर लेंगे, देन कंटिन्यू इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर आपको अपनी ऐप का नेम दे देना है, जैसे मैं यहाँ पर डाल देता हूँ गेमर्स, ठीक है, इस प्रकार से मैं यहाँ पर इसका नेम डाल देता हूँ क्योंकि मेरे ऐप का नाम यही था, तो यहाँ मैंने डाल दिया गेमर्स। Then add app इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने न्यू पेज आएगा। अब आपको डन इसके ऊपर क्लिक कर देना है, आपके सामने न्यू पेज आ जाएगा। अब आपको यहाँ पर एड यूनिट क्रिएट करने के लिए कहा जाएगा, तो आपको यहाँ पर आना है, एड यूनिट इसके ऊपर क्लिक करना है। अब आपके सामने banner, interstitial, rewarded app, rewarded, native ad, app open, बहुत सारी एड्स के ऑप्शन आपके सामने आ जाएंगे। तो मैं यहाँ पर बैनर और इंटरस्टिशियल का यूज़ करने वाला हूँ। तो मैं बैनर इसके ऊपर जाऊँगा, सेलेक्ट इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा, एंटर एड यूनिट नेम इसका मैं नाम दे दूंगा, जैसे कि मैं अपना नाम दे देता हूँ जी, मैं इसका नाम यहाँ पर जी ए एम गेम डाल देता हूँ। ओके, यहाँ से मैं I am not using AdMob for am building, इसको मैं यहाँ पर टिक कर दूंगा। Then create ad unit इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने न्यू पेज आएगा। अब आपको डन इसके ऊपर क्लिक कर देना है, एड यूनिट आपकी यहाँ पर क्रिएट हो जाएगी। इसी तरीके से आपको यहाँ पर अपनी दूसरी एड यूनिट को क्रिएट करना है, सेलेक्ट इसके ऊपर क्लिक करना है, इसका नाम मैं यहाँ पर दे दूंगा गेम टू, तो गेम टू इस पर टिक करेंगे, क्रिएट एड यूनिट इसके ऊपर क्लिक कर देंगे एंड then done इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। हमारी दूसरी एड यूनिट भी यहाँ पर क्रिएट हो जाएगी। अब आपको यहाँ से अपनी एड यूनिट को कॉपी करना है, अगेन आपको यहाँ पर आना है एंड यहाँ पर आपको admob बैनर इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से आपको अपनी एड यूनिट को रिप्लेस कर देना है। अब आपको इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर अपनी एड यूनिट को ऐड कर देना है। तो यहाँ से मैं इसको कॉपी करूँगा एंड यहाँ से मैं इसको रिप्लेस करूँगा और यहाँ पर मैं अपनी एड यूनिट को ऐड कर दूँगा। तो इस प्रकार से यहाँ पर मैंने अपना सिंपल गेम क्रिएट कर लिया है। अब मुझे इसको डाउनलोड करना है और इसको प्रमोट करना स्टार्ट करना है। तो डाउनलोड करने के लिए आपको यहाँ पर आना है, फाइल इसके ऊपर क्लिक करना है, सेव प्रोजेक्ट इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब आपको जाना है बिल्ड वन के ऊपर एंड यहाँ पर आपको एंड्रॉइड ऐप इसको चूज़ करना है और आपकी ऐप यहाँ पर डाउनलोड होनी स्टार्ट हो जाएगी। कुछ ही मिनटों का प्रोसेस यहाँ पर कंप्लीट होगा और आपकी ऐप यहाँ पर डाउनलोड हो जाएगी और डाउनलोड होने के बाद कुछ इस प्रकार से आपकी ऐप यहाँ पर दिखाई देगी। तो इस तरीके से आपको यहाँ पर अपनी ऐप को डाउनलोड कर लेना है और उसके बाद आपको उसको प्रमोट करना स्टार्ट कर देना है। तो प्रमोट करने के लिए आपको यहाँ पर आवश्यकता होगी Free Traffic की। तो मैंने अपने चैनल के ऊपर बहुत सारे free के ट्रैफिक सोर्स शेयर कर रखे हैं। अगर आप इन free के ट्रैफिक सोर्सेज का यूज़ करते हैं और उसके ऊपर आप अपनी ऐप को प्रमोट करते हैं, डेफिनेटली आपकी ऐप के ऊपर बहुत सारा ट्रैफिक आएगा, बहुत सारे बंदे आपकी ऐप को इंस्टॉल करेंगे। जैसे बंदे यहाँ पर आपकी ऐप को इंस्टॉल करेंगे, उसके अंदर गेम्स खेलेंगे तो उनके सामने एड्स आएगा और वहाँ से आप मनी मेक कर पाएंगे, जो कि आपकी admob के अंदर दिखाई देगा। इस प्रकार से आप यहाँ पर मनी मेक कर पाएंगे। I hope आपको आज का मेथड समझ आया होगा, कैसे इसको अप्लाई करना है वो भी आपको समझ में होगा। अगर आपको आज का मेथड समझ आया है तो मैं आपसे यहाँ पर रिक्वेस्ट करूँगा कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कम से कम वीडियो के ऊपर हंड्रेड लाइक्स लेके आएँ, ताकि इसी टाइप का औसम कंटेंट हम आपके साथ शेयर कर पाएँ।